सपोर्ट फॉर सोशलिज्म यानी समाजवाद को सहयोग जो है वो कैसे मिला, इसी के बारे में इस टॉपिक में दिया हुआ है। 1870 के आसपास जो है वो सोशलिस्ट आइडिया जो है वो पूरे यूरोप में स्प्रेड होने लगी और इसका रिजल्ट यह हुआ कि कई तरह की सोशलिस्ट संस्थाएँ जो है वो फॉर्म की जाने लगी। उन्हीं में से ग्लोबल लेवल पर एक सोशलिस्ट संस्था फॉर्म की गई जिसे नाम दिया गया सेकेंड इंटरनेशनल्स। इसके साथ ही जो है वो यूरोप के दूसरे हिस्सों में जो है वो वर्कर्स ग्रुप कई तरह के जो है वो आंदोलन करने लगे। वो अपने लिए जो है वो सेपरेट इंस्टीट्यूशंस संस्थाओं का निर्माण करने लगे। जैसे कि अगर हम बात करें कि यही वर्कर्स ग्रुप जो है वो अपने लिए डिमांड करने लगे कि इन्हें जो है वो वर्किंग आवर बेहतर मिले, साथ में जो है इन्हें इनकम जो है वो अच्छी हो, यानी इन्हें जो वेजेस दिए जा रहे हैं वो बेहतर मिले। इस तरह की जो संस्थाएँ थी उन संस्थाओं ने पॉलिटिकल सपोर्ट यानी पॉलिटिक्स में अपना रोल प्ले किया। जैसे कि इसी तरह के एसोसिएशंस, वर्कर के एसोसिएशन ने जर्मनी की पॉलिटिकल पार्टी जिसका नाम था सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी, उसको सपोर्ट किया और उसी की मदद से जो है वो पार्लियामेंट में अपनी सीट भी हासिल कर पाई। तो यह जो है वो वर्कर्स की जो कम्युनिटी थी, वर्कर्स का जो एसोसिएशन था, इसने सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी जर्मनी की मदद की और इस पार्टी को जो है पार्लियामेंट में भेजा। उसी तरह से 1905 से इसी तरह के सोशलिस्ट ट्रेड यूनियन ने मिलकर ब्रिटेन में लेबर पार्टी का निर्माण किया। हालाँकि लेबर पार्टी जो है वो एक नहीं कई वर्षों तक लगातार जो है वो कोशिश करती रही सत्ता में आने को। ये अलग की बात है कि इस पार्टी को वो मौका नहीं मिला कि ये सत्ता में आ सके, लेकिन फिर भी इसके बावजूद भी जो पॉलिटिकल पार्टियों को काम करना चाहिए उसमें इन वर्कर्स एसोसिएशन का बहुत बड़ा रोल था। वर्कर एसोसिएशंस ने कुछ हद तक वहाँ की ब्रिटेन की भी गवर्नमेंट को इस तरह से मजबूर कर दिया था कि उन्हें जो है वो एक ऐसा पार्लियामेंट फॉर्म करना पड़ा जहाँ पर सारे डिसीजंस जो है वो लेजिस्लेटिव के द्वारा लिए जाए। हाँ, ये अलग की बात है कि वहाँ के गवर्नमेंट को कंट्रोल रन जो है वो कंजर्वेटिव, लिबरल्स और रेडिकल्स के द्वारा किया जा रहा था, लेकिन सोशल इंस्टीट्यूशंस जो है वो अपने अपने अनुसार जो है वो कुछ हद तक अपने लिए कानून बनवाने में इन्हीं गवर्नमेंट के द्वारा सफल रहे। इसके बाद जो है वो the Russian revolutions, Russian revolutions की बात की गई है कि Russian revolution जो है वो 1917 में स्टार्ट हुआ था और Russian रिवॉल्यूशंस के स्टार्ट होने के साथ ही यूरोप के डिफरेंट पार्ट से जो है वो मोनार्की सिस्टम समाप्त हो गई। मोनार्की सिस्टम्स के समाप्त होने के वहाँ के वर्कर्स ग्रुप के जो लोग थे उनका धीरे धीरे यूरोप के बहुत सारे हिस्सों पर कंट्रोल हो गया था। जब यही इसी तरह के वर्कर्स ग्रुप 1917 में जब रसिया में अपनी गवर्नमेंट फॉर्म किए, वहाँ के जो है वो जॉर्ज निकोलस द्वितीय को सत्ता से हटाकर, तो उस स्थिति को जो है वो रशियन रिवॉल्यूशंस का नाम दिया गया। और इस रशियन रिवॉल्यूशंस के कारण जो है वो बहुत सारे चेंजेस भी जो है वो देखने को मिले। उन्हीं चेंजेस के बारे में जो है वो हम लोग इस टॉपिक में भी डिस्कस करेंगे। जो दिया गया है the Russian empire. Russian empire यानी 1914 में जॉर्ज निकोलस द्वितीय रसिया का एम्पायर था, राजा था, और उसके द्वारा जो है वो पूरी तरह से रशियन गवर्नमेंट को कंट्रोल किया जाता था। लेकिन जब तक वर्कर्स ग्रुप इस जॉर्ज निकोलस द्वितीय के अगेंस्ट नहीं हुए, तब तक जो है जॉर्ज निकोलस द्वितीय अपनी मनमानी से जो है वो जैसे चाहता था उस तरह से जो है वो पूरे क्षेत्रों में, क्योंकि रसिया का अगर हम ग्लोबल एरियाज देखें तो काफ़ी बड़ा है और उस पूरे रीजन्स पे उसका कंट्रोल था।